आप सबका Prisha IAS coaching Karol Bagh नई दिल्ली में आपका स्वागत है। और हमारे कोचिंग के द्वारा जो टेस्ट सीरीज लाया गया है, 20 Test Series GS और 10 test series C SAT for UPSC 2023, इसमें पर पर सेट 100 क्वेश्चन है, 20 टेस्ट होगा, मतलब 2000 क्वेश्चन का बैंक आपको मिल जाएगा UPSC के पैटर्न पे। और आप इस कोर्स को ज्वाइन करिए, क्योंकि मैं ये दावा करता हूँ कि आपके जीएस में UPSC का जब पेपर होगा उस जीएस में वन थर्ड यानी 33 क्वेश्चंस हमारे उस टेस्ट सीरीज से होंगे होंगे जो 2000 प्रश्नों का बैंक है। तो इस समय टेस्ट सीरीज टेस्ट सीरीज की धूम है, इसलिए हम भी टेस्ट सीरीज आपको लेके आए हैं और बता रहे हैं। हमारा सैटरडे, कमिंग सैटरडे चार तारीख, चार फरवरी से टेस्ट सीरीज शुरू हो रहा है। आप इसको ज्वाइन करें और अपनी सफलता सुनिश्चित करें, क्योंकि हमारा टेस्ट सीरीज 20 जो है 2000 क्वेश्चन का बैंक आपके उस 100 में 33 क्वेश्चन लाने की गारंटी देता है। आप एक बार आजमा के देखिए, आपको बहुत अच्छा और बहुत मज़ा आएगा। ये टेस्ट सीरीज मैंने खुद बनाई है, इसकी सारी भाषा, शब्दावली, क्रिएशंस, ओरिजिनलिटी ये खुद की मेरी है, इसलिए इतना गारंटीड के साथ मैं आपकी आपके सामने बात रख रहा हूँ। चलिए सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं। ये लेटेस्ट क्वेश्चंस है जो इस बार चर्चा में भी रहे हैं करंट अफेयर्स के संदर्भ में। ये पूछ रहा है कि भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम 2018 में, अब आगे एक चीज़ मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन hindi इंग्लिश दोनों में आपको मिलेंगे टेस्ट सीरीज में, तो भाषा की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब ये देखिए कि इसमें कह रहा है कि क्या क्या जो है भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम 2018 में क्या हुआ है, लेटेस्ट चेंज इस साल कुछ हुआ है। इसमें एक नया सेक्शन 71 17 ए जोड़ा गया है, जिसके तहत सभी श्रेणी के कर्मचारी अधिकारियों की गिरफ्तारी से पूर्व उनके नियंत्रणाधिकारी से अनुमति लेनी पड़ेगी। ये बात सही है। पहले सिर्फ ज्वाइंट सेक्रेटरी, संयुक्त सचिव से ऊपर के अधिकारियों को ये प्रोटेक्शन था। अब जो है नीचे हर श्रेणी चपरासी से लेकर सेक्रेटरी तक का तक को ये फ़ायदा मिला है कि अब किसी भ्रष्टाचार के मामलों में गिरफ्तारी से पूर्व उनका कंट्रोलिंग ऑफिसर परमिशन देगा तभी गिरफ्तारी होगी। पहले सिर्फ संयुक्त सचिव, कमिश्नर, आईजी, ज्वाइंट सेक्रेटरी से ऊपर के लोगों को ये फ़ायदा था। अब कह रहा है इसमें पाँच की जगह दो स्वरूप ही कदाचार के लिए शामिल किए गए। ये जान लीजिए, ये चेंज हुआ है जस्ट इसी साल, पाँच की जगह दो कर दिया है। दो जो आधार है वो ये है कि आपके पास डिसप्रोपोर्शनेट एसेट हो, आमदनी के हिसाब से ज़्यादा धन हो और उसका कोई जस्टिफिकेशन आपके पास नहीं हो, तो ये है। दूसरा इसमें दिया है डिसप्रोपोर्शनेट एसेट के साथ मिस एप्रोप्रिएशन, एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड। किसका फंड? सरकार का। सरकार का धन का आपने जो है अपने निजी हित में दुरुपयोग नहीं किया हो। दूसरा ये है। तो दो स्वरूप हैं इसमें, एक डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट आपके पास हो और दूसरा जो आप सरकारी धन का कोई जो है दुरुपयोग गबन न किया हो। पहले पांच था, तीन और थे, वो उड़ा दिया, हटा दिया। और तीसरा चेंजेज इसमें यह है कि रिश्वत देने और लेने दोनों को क्रिमिनलाइज कर दिया है। पहले सिर्फ क्या था, लेने वाला, अब क्या है, देने वाला भी इक्वली। कंडीशन यह है कि अगर उसने रिश्वत दिया और देने के सात दिन के अंदर अगर कंप्लेंट कर दिया तब वो अपराधी देने के मामले में नहीं माना जाएगा। आज एक तारीख को दिया और आठ तारीख तक जो है कंप्लेंट कर दिया तो वो अपराधी नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये माना जाएगा कि उसने काम कराने के लिए जब सारे संसाधन सारे स्रोत खत्म हो गए थे तो रिश्वत दे के अपना काम करा लिया, लेकिन ये भ्रष्टाचार में शामिल नहीं होना चाह रहा था, इसलिए वो सात दिन के अंदर सक्षम सीबीआई को कंप्लेंट भेज सकता है। लेकिन अगर ये सात दिन से ज़्यादा हुआ तब उसकी बात खत्म और को एक्यूज्ड दोनों। तो ये फर्क आ गया है। और इसमें दंड की मात्रा दस वर्ष जेल की है, ऐसा नहीं है। ये जो है दस के जगह सात वर्ष है, पहले पाँच था अब सात हो गया है। तो इसका आंसर कौन सही हो गया? एक, दो और तीन, ये डी, ये गलत है चौथा। समझ गए आप? अब क्वेश्चन का लेवल और पूछने का तौर तरीका देखिए। दूसरा क्वेश्चन जो रात दिन चर्चा में है उस पर देखिए, आपको बहुत आनंद आएगा। पूछ रहा है कि कोलिजियम प्रणाली से न्यायाधीशों की नियुक्ति में मुख्य आपत्तिजनक तथ्य क्या है? रात दिन कॉलेजियम सिस्टम चल रहा है ना, तो भाई इसके आपत्ति क्या है? तो पहला कह रहा है यह भाई भतीजावाद को बढ़ावा देता है, पहला। दूसरा कह रहा है प्रजातंत्र के खिलाफ है।
और चौथा कह रहा है कि इस पर व्यवस्थापिका का कोई नियंत्रण नहीं है, तीसरा। और चौथा कह रहा है कि तीनों। तो प्राइमा फेसाई आपको लगेगा कि ये उपरोक्त तीनों, ये वाला आंसर सही है, जबकि ये गलत है। अब मैं इसका एक्सप्लेनेशन बता रहा हूँ क्यों गलत है। कॉलेजियम प्रणाली से न्यायाधीशों की नियुक्ति में मुख्य आपत्ति की बात कर रहा है। ब्रॉडर टर्म पे देखिएगा तो प्राइमा फेसाई लगेगा कि हाँ सही बात है। कॉलेजियम सिस्टम में मेन आपत्ति जो है वो ये है, भाई भतीजावाद को बढ़ावा देना। पहले जो सीजेआई थे उनके बेटे अभी सीजेआई हैं, और ऐसे तमाम केसेज हैं। तो ये सिर्फ नेपोटिज्म को बढ़ावा देता है, जो जज था या है वो उसी के आगे के परिचित भाई भतीजा बेटा बेटी या एसोसिएटेड लोग ज़्यादातर बन रहे हैं, इसीलिए ये इस पर आपत्ति है। प्रजातंत्र के खिलाफ है, इस पर आपत्ति नहीं है। प्रजातंत्र के खिलाफ इसलिए नहीं है क्योंकि वो प्रोसीजर है। प्रजातंत्र में हर आदमी वोट डालता है और उनके द्वारा चुने गए लोग जो हैं किसी काम को करते हैं। तो व्यवस्थापिका तो बहुत बड़ी है, 543 मेंबरों का जमावड़ा है संसद, तो वो सब लोग जो है थोड़े ना वोट डालेंगे उसके चुनाव के लिए राष्ट्रपति की तरह, इसीलिए प्रजातंत्र के खिलाफ नहीं है। आपको लग रहा होगा, लेकिन आपत्ति की बात ये नहीं है। प्रजातंत्र के खिलाफ तो अभी भी नहीं है, कभी भी नहीं हो सकता, वो तो प्रोसीजर है, लेट डाउन है। तो क्योंकि प्रजातंत्र के लिए तो फिर आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट आप ही के द्वारा हो, होगा, तो वो संभव नहीं है इतनी बड़ी प्रक्रिया बनाने की। अब व्यवस्थापिका का कोई नियंत्रण नहीं है, ऐसे तो तमाम पद हैं जिस पे व्यवस्थापिका का कोई नियंत्रण नहीं है, जैसे चुनाव आयोग, तो उसकी नियुक्ति करने में व्यवस्थापिका का कोई रोल ही नहीं है। कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, वो सब कार्यपालिका का काम है। तो व्यवस्थापिका का कोई नियंत्रण नहीं है, ये भी गलत है। प्रजातंत्र के खिलाफ है, ये भी गलत है। और क्यों गलत है वो मैंने आपको बताया। मेन आपत्ति नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद को लेकर के है। तो ये क्वेश्चन आप इस तरीके से समझिएगा, अदरवाइज आप कहिएगा प्रजातंत्र के खिलाफ है तो पूछेगा कि निर्वाचन आयोग में प्रजातंत्र के खिलाफ नहीं दिख रहा है। <laughs> तो ऐसे तमाम संवैधानिक पद है जो कि उस डेफिनेशन के हिसाब से आपको खिलाफ नज़र आएगा, लेकिन ऐसा है नहीं। मेन मुख्य आपत्ति ये है। और।
तीसरा क्वेश्चन देखिए, ये थोड़ा आपको आसान लगेगा। अराजकतावाद, राज्य विहीन समाज। ये राज्य विहीन समाज की बात किसने किया था? स्टेटलेस सोसाइटी। स्टेटलेस सोसाइटी की बात मार्क्स भी करते हैं और गांधी जी भी करते हैं। एक हिंसा को मना करते हैं, कार्ल मार्क्स हिंसा को प्रमोट करते हैं, लेकिन दोनों स्टेटलेस सिस्टम की बात करते हैं। वो ये कहते हैं कि राज्य जो है व्यक्ति की व्यक्ति की सोच को, व्यक्ति की मौलिकता को ख़त्म कर देता है, इसलिए राज्य नहीं होना चाहिए। और अगर राज्य होने होना ज़रूरी है तो उसको कम से कम शासन करना चाहिए। तो इससे क्वेश्चन बनेगा कि stateless, whether stateless system is directly correlated with maximum governance and minimum government, इससे क्वेश्चन बन सकता है। तो राज्य विहीन समाज का मतलब है स्टेटलेस सिस्टम, और स्टेटलेस सिस्टम जो आज वर्तमान में मोदी सरकार है उसका स्टेटलेस सिस्टम से काफ़ी जो है क्रियान्वयन सिमिलर है, क्योंकि सरकार कहती है मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस, हम शासन कम से कम करेंगे, आपको फैसिलिटेट ज़्यादा करेंगे, जिससे सामाजिक आर्थिक विकास की गति तेज हो सके देश में। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये सब चीज़ें, टैक्सेशन फैक्सेशन, सरकार खुद जो है अपने मेन इन सब बिजनेस में नहीं रहेगी, ये सिर्फ बिजनेस की पॉलिसी बनाएगी, करने वाले प्राइवेट सेक्टर होंगे या पीपीपी सेक्टर होगा। तो ये स्टेटलेस सिस्टम राज्य का आपको हमने बताया, मार्क्स क्या कहते हैं और गांधी जी क्या कहते हैं। तो राज्य एक आवश्यक बुराई भी है, कोई ना कोई तो होना चाहिए ना लॉ एंड ऑर्डर के लिए, लेकिन पूरी तरीके से समाप्त नहीं हो सकता, इसलिए मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस की बात होनी चाहिए। अल्पतंत्र राजा के द्वारा शासन ये गलत है, ओलिगार्की। कुलीन तंत्र तानाशाही ये भी गलत है, और राजतंत्र प्रजा के द्वारा शासन ये भी गलत है, ये प्रजातंत्र होता है ना, राजतंत्र तो मोनार्की हो गया। तो केवल एक सही है। क्लियर है? आगे चलते हैं तीसरे सवाल पे। आप इन सवालों की ग्रेविटी देखते रहिएगा। एक शब्द है बनाना रिपब्लिक, ये क्या चीज़ है इसके बारे में चार ऑप्शन दिया है, फिर कहता है कि कौन कौन सही है उसको वर्णित करिए। तो बनाना रिपब्लिक का मतलब क्या है, अगर आपने नाम सुना हो तो आप जल्दी समझ जाएंगे।
एक लघु देश जिसकी अर्थव्यवस्था एक अकेला उत्पाद के निर्यात पर टिका हुआ है। लघु देश है, एक सिंगल प्रोडक्ट भेजता है दुनिया में, उसी से उसकी कमाई होती है। एक बृहद देश जिसकी अर्थव्यवस्था केले के निर्यात पर, ये गलत है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। मध्य अफ्रीकी देश जहाँ केले की खेती अधिक होती है, ये भी गलत है। प्रजातांत्रिक गणराज्य जो फलों में प्रधान केले की खेती को प्रोन्नत करता है, जिस पर उसकी अर्थव्यवस्था टिकी, ये भी गलत है। बताने का मतलब मेरा ये है कि क्वेश्चंस को किस तरीके से डिराइव किया गया है, ड्राफ्ट किया गया है, जिससे UPSC का लेवल एट पार हो जाए और मैच करे, ताकि आपको सोचने समझने में, टेस्ट सीरीज देने में, देने से फ़ायदा हो। अदरवाइज सिंपल क्वेश्चन पूछ लेगा तो क्या फ़ायदा हुआ। इसमें घुमाया है हमने कि आपको ये दो तीन चार भी ठीक लग रहा होगा, तो सही कौन है? सिर्फ नंबर एक। ये सब कंफ्यूज कंफ्यूजन के लिए हमने सेंटेंस उस तरीके से बनाया है जिससे आपकी सोचने में प्रॉब्लम हो और आप कंफ्यूज हो। ये है इसका सीधा सीधा मतलब। कुछ आगे के क्वेश्चन आपको दिखाते हैं। ये देखिए बत्तीस नंबर, संघ की कार्यपालिका के प्रधान को मंत्रियों ने क्या सलाह दी थी? क्वेश्चन देखिए कितना ट्विस्टिंग और कितना अट्रैक्टिव है। संघ के कार्यपालिका का प्रधान कौन हुआ? राष्ट्रपति। को मंत्रियों ने क्या सलाह दी थी इसके बारे में न्यायालय कोई जांच नहीं करेगा, और साथ ही राष्ट्रपति का कोई कार्य सचिव द्वारा प्रमाणित किया जाता है तो उसके लिए कोई मंत्री उत्तरदायी नहीं होगा। ये सेंटेंस है और सेंटेंस में कई क्वेश्चन आ गए। ठीक है, अब कह रहा है कि इससे निम्न तथ्य रेखांकित होता है। क्या होता है निम्न तथ्य? कि राष्ट्रपति न्यायिक समीक्षा से ऊपर है, उनके निर्णयों को चुनौती नहीं दी जा सकती। ठीक है, उसके बाद कह रहा है मंत्री परिषद कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी होता है। ये सही है? ये गलत है। मंत्री परिषद कार्यपालिका नहीं, व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होता है। तीसरा कह रहा है कि प्रधानमंत्री अपने मंत्रियों को कह सकते हैं कि वह राष्ट्रपति को परामर्श नहीं दे, ऐसा संभव है?
संभव है? नहीं संभव है, ऐसा वो नहीं कह सकते, क्योंकि राष्ट्रपति उनका मंत्रिपरिषद का चुन वो करता है नियुक्ति। लिस्ट भले प्रधानमंत्री साहब देते हैं, संघ की कार्यपालिका का प्रधान प्रेसिडेंट। सेक्शन I P article 51, 51 है, 53, 51 है। और डी कह रहा है कि राष्ट्रपति की मंत्रिपरिषद विधायिका के प्रति उत्तरदायी है, ये सही है। तो ए, ए और डी, ए और डी यानी ये वाला केवल एक और चार। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि आप क्वेश्चंस का लेवल देखिए कितना ट्विस्टिंग है, ये देखिए कितना कितना मज़ेदार क्वेश्चन हैं सभी। तो आप ऐसे टेस्ट सीरीज सॉल्व करिएगा तब आपको जो है एग्ज़ाम पास करने में सहूलियत होगी। और इसी के बेसिस पे मैं दावा करता हूँ कि वन थर्ड क्वेश्चंस जो हैं यूपी, UPSC प्री के हमारे पढ़ाए हुए टेस्ट सीरीज से आएंगे, ये गारंटी इसलिए लेता हूँ मैं, मुझे पता है क्या पूछा जाएगा और उसका लेवल क्या होगा। तो हमारा टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, चार फरवरी से शुरू हो रहा है। इसके लिए Prisha IAS app Google store, Google Play Store से डाउनलोड कर लीजिए और उसके टेस्ट सीरीज सेक्शन में चले जाइए। मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये ऑनलाइन और पाँच हज़ार रुपये ऑफलाइन इसका प्राइस है। Thank you, thank you very much.